हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं dmart के बारे में। dmart में एक पिछले कुछ टाइम में एक अच्छी तेज़ी आने के बाद आज के दिन यहाँ पर से कंपनी का शेयर दो ढाई परसेंट गिरता हुआ देखने को मिला एक ही ट्रेडिंग सेशन में। तो ये गिरावट क्यों आई है और ये कंपनी का शेयर कितनी और गिरावट दिखा सकता है, जिसके बारे में डिस्कशन करेंगे आज की इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। dmart के शेयर में यहाँ पर गिरावट आने के पीछे का तो भाई एग्जैक्ट कोई भी रीज़न नहीं समझ में आ रहा है। कंपनी के शेयर में यहाँ पर से रिजल्ट आने के बाद से ही ये कंपनी के शेयर में एक अच्छी तेज़ी आने के बाद थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है। और पिछले कुछ टाइम में यहाँ पर पिछले आप लोग देखे के देखने जाओ तो वन डे की आप लोगों के सामने कैंडल सामने है और कंपनी का शेयर पिछले दो हफ्ते से यहाँ पर वन साइड डाउनफॉल दिखा रहा है। इसके पीछे का कोई यहाँ पर से स्पेसिफिकली कोई रीज़न नहीं है, पर एक चीज़ ज़रूर से बोलूँगा, कंपनी का शेयर यहाँ पर से यही लेवल्स के चल मतलब यहाँ पर तीन हज़ार नौ सौ पचास रुपये के आसपास या तीन हज़ार नौ सौ रुपये के लेवल्स के ऊपर एक अच्छा सपोर्ट ले सकता है। मतलब आप लोग इस कंपनी के शेयर में यहाँ पर से कोई एक अच्छा सपोर्ट ढूंढ रहे हो तो यार ये लेवल एक बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लेवल है खरीदारी करने का। बाकी यार इस कंपनी के शेयर में यहाँ पर से चौंतीस सौ अस्सी रुपये का लेवल और बत्तीस सौ रुपये का लेवल, बत्तीस सौ दस रुपये का लेवल, ये सभी लेवल्स के ऊपर खरीदारी करने को मौके है। बिकवाली करना चाहते हो तो यहाँ पर four thousand two hundred fourteen rupees का level, four thousand five hundred twelve rupees का level, four thousand eight hundred seventy rupees and five thousand one hundred eighty five rupees के लेवल के ऊपर बिकवाली कर सकते हो। बाकी यार dmart के शेयर में आप लोग ऐसा पूछ रहे हो कि यार कंपनी के शेयर में गिरावट क्यों आ रही है, तो आप लोगों को यहाँ पर से ये चीज़ यहाँ पर समझना ज़रूरी है। कंपनी के शेयर में यहाँ पर कोई भी कंपनी के अंदर दो पाँच परसेंट की गिरावट, पाँच परसेंट थोड़ी ज़्यादा मैंने बोल दी, पर एक दो परसेंट की गिरावट आना एकदम नॉर्मल चीज़ है। स्टॉक मार्केट के अंदर ये चीज़ एकदम नॉर्मली देखने को मिलती है। जो पिछले कुछ टाइम में गिरावट आने के पीछे का रीज़न ये है कि यार एक्सपेक्टेशन के मुताबिक कंपनी के रिजल्ट नहीं आया है, इसी की वजह से गिरावट आ रही है। कंपनी के मार्जिन्स के ऊपर इम्पैक्ट हुआ है, ठीक है। पर कंपनी ने ऐसे मैनेजमेंट ने बोल दिया है कि आने वाले समय में कंपनी के मार्जिन्स और ज़्यादा इंप्रूव होंगे, तब इस कंपनी के यहाँ पर से शेयर में तेज़ी आएगी। अभी आप लोग डरो मत और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। लोअर लेवल्स के ऊपर खरीदारी करना स्टार्ट करो। कंपनी के शेयर में अभी ही यहाँ पर से एक अच्छा मौका है खरीदारी करने का, तो आप लोग इस कंपनी को ज़रूर से एक अपॉर्चुनिटी की तरह से इस कंपनी के शेयर में खरीदारी करके चल सकते हो अभी करंट लेवल के ऊपर भी। तो ये था यहाँ पर से dmart को लेकर मेरा पॉइंट ऑफ व्यू। बाकी आपका व्यू मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। और बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय लव गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय। और कंपनी के शेयर में अभी यहाँ पर से ऑलमोस्ट टॉप लेवल से तीस से पैंतीस परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है, तो इसका फ़ायदा आप लोग ज़रूर से लेना, ठीक है। तो बस गुड बाय लव गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.